Hello friends, welcome to DND construction. So friends, आज हम trimix flooring के बारे में कंप्लीट डिस्कस करेंगे। मेथोडोलॉजी, साइट पे कैसे आपको trimix flooring करना है, अगर तो क्या स्टेप्स फॉलो करना है, कौन से इंस्ट्रूमेंट कैसे यूज़ करना है, वो कंप्लीट डिस्कस करेंगे वन बाय वन। जैसे कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, आगे वीडियो में ट्रॉवेलिंग वर्क ऑफ ट्रिमिक्स हो रहा है एंड आप आगे देखेंगे कॉर्नर में Concrete Pouring की जा रही है पाइपलाइन से concrete and double beam vibrator है जो लेवलिंग के लिए यूज़ हो रहा है। एंड जो ट्रिमिक्स है ये फोर मीटर के डिफरेंट बे डिफरेंट पार्ट होते हैं, तो आप देख सकते हैं फर्स्ट सेकेंड जो थर्ड बे है उसमें वर्क हो रहा है डबल बीम वाइब्रेटर से। एंड आप देखेंगे फ्रेंड्स जो डी वाटरिंग करना रहता है उसके लिए वैक्यूम पंप का रिक्वायर्ड है, तो ये वैक्यूम पंप है। एंड जो वैक्यूम पंप है ये फिल्टर पैड एंड जो वो पैड से डायरेक्टली अटैच है, ये सक करता है वाटर को एंड हम डी वाटर जो एक्सेस वाटर है वो रिमूव करते हैं। यही friends one by one VDF flooring के प्रोसेस के बारे में कंप्लीट प्रोसीजर हम देखेंगे स्टार्ट टू एंड कि साइट पे कैसे वर्क होता है VDF flooring का और trimix flooring का। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर फ्रेंड्स आप ये चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने मेरी पहली दो वीडियो नहीं देखी है, एक what is VDF flooring and equipment used in VDF flooring, तो मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि वो पहले आप वीडियो को देख लें। सो फ्रेंड्स, सबसे फर्स्ट थिंग है हमारा VDF flooring स्टार्ट करने से पहले प्लान, जो as per drawing VDF flooring का जो ड्राइंग होगा उसमें हम देख लें कि क्या थिकनेस है VDF की, 75 mm, 100 mm, जो भी थिकनेस होगी वो थिकनेस क्लियर कर ले as per drawing. Grade of concrete भी चेक कर ले, 7.5, 12.5, M20, ये डिफरेंट ग्रेड्स होते हैं as per requirement. In heavy traffic movements M30, M40 grade of concrete भी यूज़ करते हैं। तो आप एज पर ड्राइंग कंप्लीट देख लें कि क्या ग्रेड है, क्या थिकनेस है। एंड स्लोप ऑफ अगर रोड है तो रोड का स्लोप चेक कर ले। अगर आप बिल्डिंग में trimix flooring कर रहे हैं तो जो ड्रेनेज है, जो साइड में ड्रेनेज है, देख लो कि कौन से साइड में आपका स्लोप है। तो इस टाइप से आप कंप्लीट फर्स्ट थिंग आप ड्राइंग की स्टडी कर लो एंड देख लो कि क्या-क्या डिटेल्स है, drainage, slope, concrete and thickness of trimix flooring. And complete drawing की स्टडी हो जाने के बाद में सबसे पहले जो एरिया में आपको trimix flooring करना है उसका फर्स्ट स्टेप होता है Surface Preparation. सो फ्रेंड्स, जो सरफेस है जहाँ पे आप trimix flooring करने वाले हैं वो सरफेस को प्रॉपर क्लीन कर दो। वहाँ पे अगर पहले का कंक्रीट हमारा फ्लोर है नॉर्मल, नॉर्मल आरसीसी फ्लोर है तो उसकी माइक्रो क्लीनिंग कर दो। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं फ्रेंड्स, पूरा प्रॉपर क्लीनिंग करके वाटर से क्लीन कर देते हैं, धोकर क्लीन कर देते हैं जो एरिया में आप trimix flooring करने वाले हैं। आपका जो ट्रिमिक्स का स्लोप एंड लेवल होगा उसके लिए आपको सेकंड जो स्टेप होगा वो आपको लेवल, जो आपका बिल्डिंग का और रोड का जो लेवल होगा वो लेवल के हिसाब से लेवल आपको मार्क कर लेना है जो भी एरिया में आप trimix flooring कर रहे हैं। तो लेवलिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो हमारा परमानेंट लेवल होगा उससे आप level with the help of auto level और थियोडोलाइट और मैनुअली भी आप लेवल ट्यूब से भी आप लेवल लेकर आ सकते हैं। तो आपका पूरा लेवलिंग मार्क हो जाने के बाद में अगर आप सब ग्रेड सरफेस है तो सब ग्रेड पूरा प्रिपेयर कर लो। एमईपी के कुछ लाइंस हैं, ड्रेनेज की लाइंस है, हाफ राउंड चैनल है तो वो पहले से ही फिक्स कर लें। अगर कोई चैम्बर आता है तो चैम्बर को फिक्स कर लो एज पर स्लोप। अगर आप सॉलिंग के ऊपर VDF flooring कर रहे हैं तो सॉलिंग के ऊपर बाद में अगर आपका स्टील गिवन है तो स्टील टाई कर लो। स्टील टाई हो जाने के बाद में आपका नेक्स्ट स्टेप आता है C-Channels फिक्स करने का। तो जो C-Channels है friends, as per line and level आपको सेटिंग आउट करना पड़ेगा। एंड ये जो C-Channels है 4 मीटर के बेस में रखते हैं, 4 मीटर अपार्ट रखते हैं, 4 मीटर बाय 4 मीटर के ऐसे डिफरेंट डिफरेंट बेस बनते हैं। तो ये बे जो है ये आप साइड पे प्रॉपर मेजरमेंट में एंड लाइन लेवल में फिक्स कर दो। आप जैसे कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये वीडियो में कि कैसे प्रॉपरली हमने फिक्स किया है जो चैनल्स को। ये चैनल्स को फिक्स करने के बाद में रीबार, रीबार से सपोर्ट दे देते हैं एंड इसके ऊपर गनी बैग्स रखते हैं कि हमारा मूवमेंट नहीं होना चाहिए C-Channels का। C-Channels फिक्स हो जाने के बाद में फ्रेंड्स नेक्स्ट स्टेप आता है जो कंक्रीट प्लेसिंग। आरएमसी है, पाइपलाइन है और व्हील बैरो से लेकर आना है। जैसे भी आप कंक्रीट है पॉसिबल होगा उस टाइप से हम कंक्रीट जो भी रिक्वायर्ड एरिया है वो एरिया में प्लेस करते हैं। कंक्रीट 2 लेयर्स में प्लेस करना है फ्रेंड्स। फर्स्ट लेयर प्लेस करने के बाद में प्रॉपर कॉम्पैक्शन करना है, देन सेकेंड लेयर को कंक्रीट पोर करने के बाद में प्रॉपर कॉम्पैक्शन करना है। तो फ्रेंड्स ये जो Concrete Pouring हो जाने के बाद में नेक्स्ट स्टेप होता है compaction of concrete. Compaction friends दो पार्ट में करते हैं। जो हमारी फर्स्ट लेयर पोर करते हैं कंक्रीट की, तो वो कंक्रीट की लेयर को फर्स्ट प्रॉपरली पॉकर वाइब्रेटर है, नीडल वाइब्रेटर है, उससे हम प्रॉपरली कॉम्पैक्ट करते हैं। एंड जो चैनल की साइड्स है और आरसीसी सरफेस है वो आरसीसी सरफेस में प्रॉपरली कॉम्पैक्ट करते हैं।
ये फर्स्ट स्टेप हो जाने के बाद में सेकंड जो होता है double beam screed vibrator use करते हैं। ये जनरली सरफेस लेवलिंग के लिए करते हैं। कंक्रीट होता है तो उसको लेवल करने के लिए एंड कॉम्पैक्शन के लिए डबल बीम वाइब्रेटर यूज़ करते हैं। डबल बीम वाइब्रेटर फ्रेंड्स जो उसको हम पुल करते हैं, खींचते हैं एक साइड से 4.2 मीटर का, तो ये फ्रेंड्स 1 मीटर पर मिनट की स्पीड में हम पुल करते हैं प्रॉपरली। सो, ये double beam vibrator 2 times pass करते हैं VDF flooring के ऊपर से। सो नेक्स्ट प्रॉपर कॉम्पैक्शन हो जाने के बाद में फ्रेंड्स नेक्स्ट स्टेप होता है वैक्यूम डीवाटरिंग प्रोसेस। ये फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है एंड पार्ट है VDF flooring में। वाटर जो सरप्लस वाटर है, एज आप लोगों को पता होगा फ्रेंड्स, कंक्रीट में जितना कम वाटर होगा, ऑप्टिमम वाटर होगा, उतनी स्ट्रेंथ इंक्रीज होगी। तो हम क्या करते हैं, जब कंक्रीट प्लेस हो जाती है, कॉम्पैक्ट हो जाती है, तो उसमें एक्सेस जो वाटर होता है उसको हम सक करते हैं। तो इसमें सबसे पहले जो होता है, जो फिल्टर पैड्स होते हैं उसको लेइंग करते हैं सरफेस पे, कंक्रीट के सरफेस पे हम फिल्टर पैड्स लेइंग करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं laying of filter pads as you can see in this video. Filter pads laying करने के बाद फ्रेंड्स सक्शन पैड्स लेइंग करते हैं कंक्रीट फ्लोर पे। जो VDF है उसके ऊपर हम सक्शन पैड्स को लेइंग करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं सक्शन पैड्स को उसके ऊपर फिल्टर पैड के ऊपर रख दिया है। एंड ये जो सक्शन पैड है फ्रेंड्स, लेइंग हो जाने के बाद में नेक्स्ट स्टेप होता है वैक्यूम डीवाटरिंग प्रोसेस। जो ये हमारा सक्शन पैड होता है, जो हमारा वैक्यूम डीवाटरिंग पंप है उससे अटैच होता है एंड इससे हम वाटर सक करते हैं। सो फ्रेंड्स, जब हम डीवाटरिंग पंप स्टार्ट करते हैं तो वो स्टार्टिंग जो प्र-, जो प्रेशर है वो 240 एम एम ऑफ एच जी होता है एंड ये मैक्सिमम 550 टू 600 एम एम एच जी तक हम प्रेशर से इसको वाटर को सक करते हैं। एंड ये water dewatering process around 15 minute to 25 minutes होना चाहिए जो आपका एरिया है फर्स्ट। तो इस टाइप से वैक्यूम डीवाटरिंग प्रोसेस होता है, हम वाटर को रिमूव कर देते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, आप पंप से जो अदर पाइप होगा वहाँ से पानी निकलते हुए भी देख सकते हैं, वाटर जो एक्सेस वाटर है वो रिमूव होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं वीडियो में ये पूरा प्रोसेस है। फिल्टर पैड्स लगाने के बाद में वाटर को रिमूव करते हैं। डीवाटरिंग से हमारा 1.5 टू 2 टाइम्स जो कंक्रीट की स्ट्रेंथ है वो इंक्रीज हो जाती है, क्योंकि water to binder, water to cement ratio है ऑप्टिमम हो जाता है, रिड्यूस हो जाता है। अराउंड 12.5 ग्रेड ऑफ कंक्रीट और M twenty grade of concrete strength जो है ऑलमोस्ट 80 टू 90% इंक्रीज हो जाती है। अगर आपकी twenty M twenty grade of concrete है तो ये around M thirty five grade of concrete हो जाएगी एंड वियरिंग रेजिस्टेंस भी इंक्रीज हो जाएगा। डीवाटरिंग प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद में फ्लोटिंग ऑपरेशन होता है, फ्लोटर्स यूज़ करते हैं। सो ये फिनिशिंग ऑपरेशन होता है। With the help of floater हम जो सरफेस है उसको ग्राइंड करते हैं। सो इससे इंक्रीज होता है वेयरिंग रेजिस्टेंस ऑफ कंक्रीट वो सरफेस पे। एंड ये प्रोसेस जो हमारा फ्लोटिंग ऑपरेशन है फ्रेंड्स दो पार्ट में होता है। फर्स्ट पार्ट में हम फ्लोटिंग ऑपरेशन करते हैं, फिनिशिंग देते हैं। एंड ये जैसे कि आप देख सकते हैं वीडियो में फ्रेंड्स, इस टाइप से हम फ्लोटर्स से पूरे कंक्रीट को फिनिश करते हैं। एंड सेकेंड प्रोसेस में हम फ्लोर हार्डनर भी यूज़ करते हैं फिनिशिंग के लिए। ज़्यादा फिनिशिंग चाहिए तो फ्लोर हार्डनर भी यूज़ करते हैं। Three to three point five K G पर मीटर स्क्वायर हम फ्लोर हार्डनर यूज़ करते हैं। वो हम स्प्रेड करने के बाद में फिर अगेन फ्लोटर यूज़ करते हैं, तो इससे प्रॉपर फिनिश होता है। हमारा प्रॉपर फ्लोटिंग ऑपरेशन कंप्लीट होने के बाद में नेक्स्ट स्टेप आता है ट्रॉवेलिंग। जो सरफेस है, जो हमारा ट्रिमिक्स एरिया है, तो वो ट्रिमिक्स को सेम ब्लेड्स यूज़ करके ट्रॉवेल जैसे फिनिश करते हैं ट्रॉवेल से, तो ये प्रॉपर फिनिश हो जाता है। ट्रॉवेल प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद में वन आवर के बाद में जब कंक्रीट थोड़ा हार्ड हो जाता है तो हम लाइट ब्रूमिंग कर देते हैं। सो ये ब्रूमिंग अपोजिट डायरेक्शन, जो हमारा ड्राइवे होगा उसके अपोजिट डायरेक्शन में लाइट ब्रूमिंग कर देते हैं। तो इस टाइप से कंक्रीट कंप्लीट हो जाता है VDF flooring. तो आप देखे होंगे फ्रेंड्स, स्टार्ट Surface Preparation से फाइनल फिनिशिंग तक आपका फाइनल फिनिशिंग हो जाता है। तो 48 आवर्स के बाद में हमको Groove cutting करना रहता है, क्योंकि ये कंक्रीट जो VDF flooring है, VDF flooring फ्रेंड्स इसमें क्रैक्स डेवलप हो सकते हैं, तो क्रैक्स को अवॉइड करने के लिए हम Groove cutting करते हैं। ये 4 मीटर बाय 4 मीटर का ग्रूव्स कटिंग करते हैं। तो Groove cutting मशीन होती है, डायमंड कट ग्रूव्स क्रिएट करते हैं। सो ये जो है 5 एम एम विड्थ में होता है and 1/3 of depth of trimix होता है। तो ये ग्रूव को सबसे पहले फ्रेंड्स, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, सबसे पहले मार्किंग कर देते हैं 4 मीटर बाय 4 मीटर। मार्किंग करने के बाद में जो हमारी Groove cutting मशीन होती है वो Groove cutting मशीन से स्ट्रेट ग्रूव कट कर देते हैं। एंड ये जो ग्रूव कट करते हैं, जो कंक्रीट के कॉलम्स होते हैं, कॉलम्स के सराउंडिंग में हम डायमंड कट ग्रूव्स भी प्रोवाइड करते हैं। ये Groove cutting हो जाने के बाद में जो है ग्रूव्स को फिल कर देते हैं with the help of sealants. Different different sealants आते हैं तो हम ग्रूव की फिलिंग कर देते हैं। तो फ्रेंड्स ये कंप्लीट हमारा स्टार्ट से एंड VDF trimix flooring का प्रोसीजर है। आपने देखा start from preparation, then channel fixing करते हैं। चैनल फिक्सिंग करने के बाद में Concrete Pouring करते हैं। Concrete Pouring के करने के बाद में हम प्रॉपर डीवाटरिंग करते हैं। कॉम्पैक्शन करने के बाद में डीवाटरिंग करते हैं। डीवाटरिंग होने के बाद जो है फ्लोटर से हम फिनिश करते हैं सरफेस को। एंड उसके बाद में नेक्स्ट होता है हमारा Groove cutting मशीन।
से हम ग्रूव कट कर देते हैं। सो, इस टाइप से कंप्लीट प्रोसेस होता है trimix flooring का। सो होप सो फ्रेंड्स आप लोगों को समझा होगा कि कंप्लीट VDF flooring का प्रोसेस क्या है साइट पे, कैसे VDF flooring करते हैं साइट पे। अगर फ्रेंड्स आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। Thank you so much friends for watching this video.